मशहूर यूटूवर और बिग वास OTT के विज़ेता है एल्विस यादव सुर्कियों मैं सुर्कियां ये कहती हैं कि नॉडा में एक ट्रेप बिचाये गया पीफल्स फॉर एनिमल एंज्यो भी तरहत और उसमें ये खुलाता हुआ कि एल्विस यादव और उनके साथी जो प्रतेबंदे साफ हैं उनकी तरही के तसकरी करते हैं और साफ के जहर का नशा करते हैं यसे गंबीर आरूप लगे हैं जो आरूप लगे हैं उन पर आप क्या कहेंगे गलत लगाया है कि उन्होंने आरूप यहां जो है हमारे बच्चे ठीक ठाक है मारे दोर पेड़े लिखे कोई एप सबाब नहीं थे उसमें तो हम से यह कहेंगा पुलिस के लट लगा रही है कि लड़का ठीक है मारे परिवार का कोई दूरी नहीं है बस ओर हम क्या कहेंगे यह कहेंगे अच्छा मैं सर इस पूरे वजीरवाद गाव में घूम रहा था और लोग यह कहते हैं कि 26 साल का लड़का है और आरोप ऐसे हैं जिनकी कोई जड़े नहीं है अचानक से शायद उसको बदराम करने के लिए सा कुछ किया जा रहा है बिल्कुल किया जा रहा है इसमें कोई दो राए नहीं गो लड़का ना तो किसी ऐसी फैमली से बिलोग करता है जिसके परिवार की पीछे से कोई ऐसी प्रस्ट भूमी रही हो कि उनके अंदर तो इसकी तरह का कोई करनला आदमी रहा हो बहुत शरीफ माबाप हैं बहुत शरीफ परिवार से है फादर इसके अरियाना गोवर्मेंट के अंदर जो है वो टीचर है मदर इसकी हाउस वाइफ है ताउ जी इसके सेंट्रल बैंक से जो है वो मैनेजर रेटायर हुए है बहुत अच्छे परिवार से है इस तरह है कोई भी उसमें वो नहीं है कि ऊठते हुए बच्चे को सरफ किसी भी तरीके से बद्राम किया जाए या कैसे जिया जाए तो क्या वाज़ा हो सकती है इस तरीकि से सुर्कियों में आना पहले भी सरीकित विवाद में लिए चाच चुके हैं कि गमला उठा लिए सरकारी गमले चौराय से उठा लिए ऐसे आरोप उन पर लगे थे अब एक नया मामला यह तो कोई नया मामला नहीं तो जो चड़ता बच्चा रहा है समझदार रहा है उस पर आरोप लगता ही रहा है सुसान सिक राजबूत को मारी नहीं दिया था उसमें कोई ऐसी वह नहीं है किसी परकार लेकिन जो बच्चा समझदार चड़ रहा है किसी बात उसकी ज्यादा सुर्खिया होए तो उसने डाउन करने के लिए कोई न कोई तो रचना रची जाए तो वही काम एलविस के साथ हो रहा है बाइकि गाहों में रहा इतने किसी परकार के कोई प्रेशन नहीं है कुल्दी पास की परिवारों को अच्छे से जानते हैं और खुद आपी की शित्रों यहां पर हैते हैं परिवार कैसा है और उनकी पता कल भी यह कह रहे थे कि हम तो गाई भैस पालने वाले लोग हैं साब क्यों पालेंगे बिल्कुल ठीक कह रहे हो सबसे पहले तो मैं यह बता दूं कि बिल्कुल सही है उसके मात अपिता और मेरा एक ही परिवार है अच्छे से हम एक दूसरे को जानते हैं और इस लड़के का गलत नाम लिया जा रहा है एल्विस यादध बिल्कुल बेकसूर है और जल्दी बेकसूर होकर आप लोगों के सामने भी आएगा इस तरीके का हम हमने तो ना उसको देखा और ना हमने सुना वह बीडी सिक्रेट तक भी नहीं पीता है ना किसी तरीके के नसे में बड़ा मैंती लड़का और अपनी मैनत अपने काम से लगा हुआ है और उसके काम का रिजल्ट आप लोगों के सामने भी इतने कम समय में कामयाभी भी आसिल उसने की यह क्या लगता अप Kelly इसकी पीछे कारण क्या हो सकते क्यों कि हरिाना कायों हिवा हम को तक अखेल लोगों की जीवन में ऐसी दिक्कते तो और इसके गरीब घर से उठा हुआ लड़का है तो काम्याभी से लोग कुछ लोग जड़े हुए और इसके पीछे लगातार सडियंतर कर रहे हैं नेगेटिव भी चल रहे हैं पी यार बना कर चला रहे हैं तो मैं तो यही मानता हूं कि किसी कि यह साजिस है और जल्दी यह सा क्यों लगाए जा रहे हैं और इसके पीछे गाओं वालों को सिर्फ एक साजिश नजर आती है कि जब कोई बंदा उपर उठता है उसको शौरत मिलती है तो उसको फसाने वाले भी चार लोग सामने आ जाते हैं कैमरा परसन यूगल ठाकुर के साथ मैं माना व्यादा निउस इंडिया